Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर सेकंड Class 8 का। क्या चैप्टर है? Linear equation in one variable. तो इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम क्या करेंगे, इसका Introduction क्लियर करेंगे। जिस बच्चे को अच्छे से Introduction क्लियर हो जाएगा तो वो उसको आने वाली एक्सरसाइजेज के अंदर कोई भी प्रॉब्लम फील नहीं होगी। तो क्या है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए, तो Introduction आपको अच्छे से क्लियर कर लेना है। कहीं पे कोई डाउट आएगा Introduction के अंदर तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, जल्द से जल्द आपको उसका सॉल्यूशन प्रोवाइड होगा। इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम बात करेंगे अपनी एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन की। क्या होता है हमारा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, पिछली क्लासेस में हम पढ़ के आए हैं। तो क्या बात करेंगे हम, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। सबसे पहले देखेंगे एक्सप्रेशन होता क्या है। कोई भी अब अगर मान लिया हम लिखते हैं, जैसे फाइव एक्स लिख दिया, ठीक है, x plus y plus z लिख दिया, टू एक्स प्लस वाई लिख दिया, या फिर फाइव एक्स प्लस थ्री लिख दिया, इस तरीके से कोई वैल्यू लिखते हैं हम तो उसको क्या कहा जाता है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। इसके अंदर क्या आए हुए हैं, वेरिएबल्स आए हुए हैं, एक्स वाई जेड, ये सब क्या है, वेरिएबल्स। अगर इनको इस फॉर्म में लिखते हैं तो इसको क्या बोला जाता है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। अगर मैं बात करूं एल्जेब्रिक इक्वेशन की, अब इस एक्सप्रेशन को अगर इक्वेशन फॉर्म करना हो हमें तो इक्वेशन कैसे कहेंगे हम? किसी भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को हम इक्वेशन तब कहते हैं जब वो क्या हो जाए, किसी के इक्वल हो जाए। जैसे फाइव एक्स इक्वल टू टू लिख दिया मैंने, ये इक्वेशन थी हमारी x plus y plus z equal to लिख दिया फाइव, ये थी हमारी two x plus y equal to लिख दिया मैंने six, five x plus three मान लिया लिख दिया इक्वल टू टू वाई, कुछ भी वैल्यू लिख दी, साथ में क्या है, इक्वलिटी का साइन आया हुआ है। जैसे ही इक्वल टू कुछ आता है वो क्या बन जाता है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एक इक्वेशन बन जाती है। आपको ये चीज समझ में आ गई है। जब कोई वैल्यू लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में गिवन होती है इक्वलिटी के साइन के साथ तो उसको कहते हैं इक्वेशन। अगर मान लिया इक्वलिटी नहीं होती है तो उसको कहते हैं एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं हम लीनियर इक्वेशन क्या होती है। सबसे पहले देखेंगे लीनियर इक्वेशन। अब जो चैप्टर का नाम है उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। इक्वेशन आपको क्लियर हो चुका है। अब बात करेंगे लीनियर इक्वेशन। हम किसी भी इक्वेशन को लीनियर तब कहेंगे जब उसके अंदर क्या हो, एक सिंगल वेरिएबल हो, सिंगल वेरिएबल हो और उसकी वेरिएबल की पावर क्या हो, मैक्सिमम वन हो। तो यहाँ पे क्या है कहेंगे, वेरिएबल Variable maximum power, maximum power वो किसके इक्वल होनी चाहिए हमारी, इक्वल टू वन होनी चाहिए। कैसे, जैसे five x plus two equal to three, तो यहाँ पे वेरिएबल क्या है हमारा x, x की वैल्यू चेंज हो सकती है, तो ये क्या कहलाएगा हमारा वेरिएबल। तो यहाँ पे x की पावर क्या है हमारी वन, तो ये क्या हो जाएगी हमारी एक लीनियर इक्वेशन। ठीक है, जैसे और लिख दूं मैं two x plus three equal to four, तो यहाँ पे भी क्या हो गया x की पावर क्या है वन। ये लिख दूं two y plus three equal to two, यहाँ पे भी y की पावर क्या है वन, तो ये सब क्या है हमारी लीनियर इक्वेशन। ठीक है, अगर मान लिया ये इक्वेशन दे दो, दे दे कोई आपको two x square plus three x plus four equal to zero, तो ये क्या कहलाएगी हमारी लीनियर इक्वेशन नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे x की मैक्सिमम पावर कितनी आई हुई है टू, तो ये क्या होगी हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है। ऐसे ही अगर मान लिया थ्री पावर आ जाए आपकी x की वेरिएबल की, तो उसको क्यूबिकल इक्वेशन कहते हैं। तो लीनियर इक्वेशन क्या होती है, जिसके अंदर हमारी वेरिएबल की मैक्सिमम पावर क्या हो वन होती है, उसको कहते हैं हमें लीनियर इक्वेशन। ठीक है, अब ये लीनियर इक्वेशन कैसे लिखी जा सकती हैं, इस तरीके से भी लिखी जा सकती हैं, x plus one is equal to two x plus three, equal to के साइन के साइड में दोनों तरफ भी वेरिएबल आ सकता है, ऐसे भी हमारी लीनियर इक्वेशन लिखी जा सकती हैं। ये तो है linear equation in one variable, variable क्या है x, y की फॉर्म में भी हो सकता है, two y is equal to मान लिया थ्री वाई प्लस फोर, ऐसे भी हो सकती है। y की मैक्सिमम पावर क्या है वन है, तो ये भी क्या हमारी एक लीनियर इक्वेशन है। I hope linear equation का पता चल गया। इन वन वेरिएबल का मतलब ओनली एक वेरिएबल होना चाहिए, या तो x हो या y हो। ऐसे नहीं हो सकता कि x plus y equal to three, ये है तो लीनियर इक्वेशन क्योंकि x की भी पावर वन है y की भी पावर वन है, बट ये वन वेरिएबल के अंदर नहीं है, क्योंकि इसके अंदर x और y आ गया तो ये टू वेरिएबल के अंदर हो जाएगी। तो I hope आपको पता लग गया है linear equation in one variable का मतलब क्या होता है कि वेरिएबल की मैक्सिमम पावर वन हो और एक ही वेरिएबल हो, या तो x हो या y हो या z हो, कोई भी एक होना चाहिए, उसको कहते हैं linear equation in one variable. अब जो हमारी इक्वेशन लिखते हैं कोई भी, जैसे two x plus five equal to nine है, तो इसके अंदर क्या होता है, जो ये होगा x या y या z कुछ भी, इसको बोलते हैं हम वेरिएबल। ठीक है, ये जो होता है ये क्या होती है हमारी इक्वेलिटी, जो क्या बनाता है किसी भी एक्सप्रेशन को इक्वेशन बनाता है। और ये जो होगी कंप्लीट, ये क्या कहलाएगी हमारा इक्वलिटी साइन आने से इक्वेशन कहलाएगी। I hope ये चीज़ आपको अच्छे से पता चल गई, वेरिएबल क्या होता है, इक्वेलिटी क्या है, इक्वेशन क्या है। जहां पे भी इक्वल साइन आ गया, इक्वेलिटी होगी कुछ left hand side right hand side में, तो उसको हम क्या कह देंगे इक्वेशन। I hope यहां तक आपको क्लियर है। नेक्स्ट चीज देखते हैं, अब बात करेंगे सॉल्यूशन ऑफ एन इक्वेशन की। सॉल्यूशन of an equation, कि कोई भी अगर इक्वेशन गिवन हो तो उसका हम सॉल्यूशन किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं। तो कोई भी इक्वेशन गिवन हो तो उसका सॉल्यूशन हम दो तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं। एक तो हमारा मेथड है ये, अगर मान लिया हमारे पास कोई वैल्यू है two x plus five equal to nine, ये इक्वेशन गिवन है। यहाँ पे अगर हमें वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है, मतलब x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो करना क्या है, हमें लेफ्ट हैंड साइड जो भी वैल्यूज हैं यहाँ से जैसे फाइव को एलिमिनेट कर देंगे, हटा देंगे, टू को हटा देंगे तो अकेला क्या रह जाएगा, x। तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड x रखना है, बाकी जो चेंजमेंट होगा राइट हैंड साइड होगा, वहां से x की वैल्यू आ जाएगी। कैसे करेंगे, जैसे देखो यहाँ पे प्लस फाइव है, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे माइनस फाइव कर दूं तो फाइव यहाँ से एलिमिनेट हो जाएगा। कैसे, two x plus five minus five, अगर इस साइड हमें हमने माइनस फाइव किया है तो राइट साइड भी माइनस फाइव करना पड़ेगा, ये कर दिया, ठीक है, इक्वल का साइन है ना, तो अगर लेफ्ट हैंड साइड हमने फाइव को सब्ट्रैक्ट किया तो राइट साइड से भी फाइव को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। देखो अब क्या बच गया, फाइव से फाइव गया, कैंसिल आउट हो गया, मतलब फाइव माइनस फाइव जीरो। तो यहाँ पे क्या बच गया, two x is equal to nine minus five क्या आ गया, फोर। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे टू क्या है हमारा मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पे क्या करेंगे, टू से इस तरफ भी डिवाइड, इस तरफ भी डिवाइड, टू से टू कैंसिल आउट, टू टू जा फोर, तो x is equal to क्या आ गया, टू। एक तो ये तरीका है हमारा सॉल्यूशन फाइंड आउट करने का। तो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन क्या आ गया, x equal to to. दूसरा जो मेथड होता है ट्रांसपोजिंग मेथड होता है, क्या कहते हैं उसको, ट्रांसपोजिंग मेथड, मतलब पोजीशन चेंज करना। जैसे two x plus five is equal to क्या है, नाइन। यहाँ पे क्या करेंगे हम, two x is equal to five को क्या करेंगे, राइट हैंड साइड, ये पॉजिटिव है तो राइट हैंड साइड जाएगा, क्या हो जाएगा, नेगेटिव, तो नाइन माइनस फाइव, तो यहाँ पे क्या आ गया, two x is equal to nine minus five is equal to क्या होता है, फोर। अब यहाँ पे टू क्या है, मल्टीप्लाई में, तो राइट साइड जाएगा तो डिवाइड में, तो यहाँ पे x is equal to क्या हो गया, फोर बाई टू, टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आ गया, टू, तो x is equal to two क्या आ गया इसका सॉल्यूशन। I hope ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आई है। अब यहाँ पे एक दो छोटी छोटी बात बता देता हूँ। अगर मान लिया इक्वल टू के साइन से इधर पॉजिटिव वैल्यू है कोई, तो उस तरफ जाएगी तो क्या हो जाएगी वो नेगेटिव। अगर इस तरफ नेगेटिव है, इक्वल टू से उस तरफ जाएगी तो क्या हो जाएगी, पॉजिटिव। समझ में आ गई आपको बात। अगर कोई वैल्यू यहाँ मल्टीप्लाई में है तो उस साइड जाके क्या हो जाएगी, डिवाइड में। अगर कोई यहाँ पे डिवाइड में है तो उस साइड जाके किस में हो जाएगी, मल्टीप्लाई में। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अभी यहाँ पे भी यूज हुआ था, देखो यहाँ पॉजिटिव है, राइट साइड जाके नेगेटिव हो गया, यहाँ टू मल्टीप्लाई में था तो उधर जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड में। क्लियर हो गई बात। अब बात करते हैं वेरिएबल इन बोथ साइड। अगर मान लिया किसी इक्वेशन में दो वेरिएबल आ जाएं और दोनों साइड हो, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, variable in both side. अगर किसी इक्वेशन में दोनों साइड वेरिएबल आ जाएं तो उसको कैसे सोल्व आउट करते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे, जैसे three x plus five is equal to x plus eleven, कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो। देखो अब x variable left hand side भी है, राइट हैंड साइड भी, तो इसको कैसे सोल्व आउट करेंगे? हमें क्या करना होता है ऐसे क्वेश्चन के अंदर, ऐसे स्टेटमेंट के अंदर, वेरिएबल वाली टर्म को एक साइड कर लो, विदाउट वेरिएबल वाली इनको कहते हैं कांस्टेंट, जिसके साथ कोई भी वेरिएबल वैल्यू ना हो तो उनको कहते हैं कांस्टेंट। कांस्टेंट मतलब जिनकी वैल्यू चेंज ना हो। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, x को क्या करेंगे, लेफ्ट साइड ले आएंगे और फाइव को राइट साइड। अब देखो x क्या है यहाँ पे, प्लस का है, इस तरफ लेके आएंगे तो किसका हो जाएगा, माइनस का। Three x minus x is equal to, यहाँ पे क्या बच गया, इलेवन। फाइव यहाँ पे प्लस का है तो राइट साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का फाइव। थ्री एक्स में से एक्स गया तो क्या आ गया, two x is equal to eleven minus five कितना आ गया हमारा, सिक्स। अब टू यहाँ मल्टीप्लाई में है, राइट साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड में। तो यहाँ पे x is equal to क्या आ गया, सिक्स बाय टू मीन्स थ्री। तो x की वैल्यू आ गई हमारी three. This is the solution of this equation. I hope ये चीज भी आपको करनी आ गई होगी, वेरिएबल इन बोथ साइड कैसे सोल्व आउट करते हैं। अब लास्ट चीज सीखते हैं हम, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किस तरीके से की जाती है। अब सीखेंगे हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कैसे करते हैं, बिल्कुल इजी तरीका मैं आपको बताऊंगा, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जैसे मान लिया आपके पास कोई वैल्यू गिवन हो five by eight is equal to six by five x, कुछ भी वैल्यू गिवन हो। अगर मैं इसको बोल दूं क्रॉस मल्टीप्लाई करो, क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे होगी, नीचे वाले इसके डिनोमिनेटर की न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई, इस तरीके से, इसकी इससे मल्टीप्लाई। देखो फाइव की फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव और ये क्या आ जाएगा x is equal to eight की सिक्स से करेंगे तो एट सिक्स जा क्या हो जाएगा फोर्टी एट। ठीक है, x की वैल्यू निकालनी हो तो x is equal to क्या हो जाएगा फोर्टी एट, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई में तो इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड में। ऐसे करते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई से आंसर फाइंड आउट करना हो तो। एक और इक्वेशंस की फॉर्म में देखते हैं। अगर मान लिया हमारे पास गिवन है टू एक्स प्लस थ्री अपॉन में x plus two is equal to five by six, ये क्वेश्चन गिवन हो और यहाँ पे क्या करना हो, हमें x की वैल्यू निकालनी हो तो कैसे करेंगे, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, डिनोमिनेटर की न्यूमरेटर से, इसके डिनोमिनेटर की इसके न्यूमरेटर से। यहाँ पे क्या है सिक्स, तो कैसे करेंगे सिक्स की इस कंप्लीट से मल्टीप्लाई, तो कैसे लिखा जाएगा six into two x plus three Equal to five into five की इससे मल्टीप्लाई करेंगे कंप्लीट से, five into x plus two. Six की टू एक्स से मल्टीप्लाई की, सिक्स टू जा क्या हो गया हमारा ट्वेल्व एक्स, सिक्स की फिर थ्री से करेंगे तो सिक्स थ्री जा एटीन इक्वल टू फाइव की एक्स से करेंगे तो फाइव एक्स, फाइव की टू से करेंगे तो प्लस का साइन है, प्लस में फाइव टू जा टेन। अब यहाँ पे क्या करना होता है, दोनों साइड क्या आ गया हमारे वेरिएबल, तो वेरिएबल वाली टर्म को एक तरफ ले जाओ, कांस्टेंट को एक साइड ले जाओ। तो यहाँ पे क्या करेंगे ट्वेल्व एक्स और ये फाइव एक्स, इसको क्या करेंगे राइट साइड, तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा ट्वेल्व एक्स, इसको लेके आए माइनस का five x is equal to, यहाँ पे टेन है, प्लस के एटीन को राइट साइड लेके जाएंगे तो माइनस का एटीन, ट्वेल्व में से फाइव गया कितना आ गया सेवन एक्स इक्वल टू टेन में से एटीन गया तो क्या होगा एटीन बड़ा है, नेगेटिव का है तो माइनस का आएगा, एटीन में से टेन गया तो एट। अब यहाँ पे x की वैल्यू निकालनी है, x is equal to क्या हो जाएगा माइनस का एट, सेवन मल्टीप्लाई में तो इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड में, तो x की वैल्यू क्या आ गई माइनस का एट बाय सेवन। अब एक चीज ध्यान से सुनो, यहाँ पे तो हमें वैल्यू आ गई। अब कुछ बच्चों को डाउट होता है, जैसे मान लिया ये लिखा था यहाँ पे ट्वेल्व एक्स माइनस में फाइव एक्स, ठीक है, ट्वेल्व में से तो फाइव सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ट्वेल्व में से फाइव गया सेवन। कई बच्चे सोचते हैं कि सर x में से x गया तो x तो हट गया, यहाँ पे कुछ बचा ही नहीं, सेवन आ गया आंसर, ठीक है। या फिर क्या कह देते हैं x में से x गया जीरो, जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो, नहीं ऐसे भी गलत हो जाएगा। देखो ध्यान से कैसे करते हैं इसको, इसके अंदर भी x है, इसके अंदर भी x, तो x को क्या कर सकते हैं हम बाहर लिख सकते हैं, कॉमन निकाल सकते हैं। अंदर क्या बच गया यहाँ पे, यहाँ से x जा चुका तो यहाँ पे ट्वेल्व बच गया, यहाँ से x भी जा चुका तो माइनस का फाइव बच गया, ट्वेल्व माइनस फाइव क्या हो गया सेवन, सेवन की x से मल्टीप्लाई सेवन एक्स। तो इस तरीके से किया जाता है, इस तरीके से हम सेवन एक्स लिखते हैं। आई होप ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो ये था हमारा इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट वीडियो में करेंगे अपने क्वेश्चंस। यहाँ पे कोई डाउट आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ जरूर शेयर करें, उनको जरूर इस चैनल के बता-, बारे में बताएं। आने वाली वीडियोज में मैं आपको क्लास नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ सारी कंप्लीट वीडियो इस चैप्टर की, इस मैथमेटिक्स की दूंगा। Thank you students.